नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो के अंदर आप सभी का स्वागत है। किसान भाइयों, गर्मियों के दिनों में अगर आप कोई टमाटर, बैंगन, मिर्च या फिर कोई करेला, गिलकी या फिर खीरा जैसी फसल करते होंगे तो उन फसलों के अंदर आप देख रहे होंगे कि भाई धुंधला सा पीलापन आता है या फिर बारिश के मौसम में जिस तरीके से आपकी पत्तियाँ हरी भरी रहती है उस तरीके से आपको पत्तियाँ नहीं दिखती है। तो आज के इस वीडियो के अंदर आपकी पत्तियों को हरा भरा करने का फॉर्मूला बताएंगे, वो भी गर्मी के दिनों के अंदर। इतनी सारी गर्मी में हरा भरापन लाना बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग होता है। एक तो बड़ी आसान बात हो जाती है कि बारिश के मौसम में या फिर ठंड के मौसम में आप हरा भरापन बहुत आसानी से ला सकते हो, लेकिन गर्मी के मौसम में बहुत चैलेंजिंग होता है। तो इस बात के लिए एक लाइक का बटन भी बनता है। और चलिए शुरुआत करते हैं पत्तियां हरी भरी बनाए वह भी गर्मियों में, ठीक है। तो सबसे पहले जानते हैं कि भाई जो हमारा ठंड का मौसम हो या फिर बारिश के मौसम में आसान जाता है, वो गर्मियों में क्यों आसान नहीं जाता है। तो सबसे पहली वाली बात, पत्तियों में हरा भरापन क्यों आता है? तो जो न्यूट्रिएंट्स रहते हैं, मैग्नीशियम, फेरस, जिंक, ये न्यूट्रिएंट जितनी ज्यादा अच्छी तरीके से हमारे पौधों को अवेलेबल होंगे उतना ही ज्यादा हरा भरापन हमारे पौधों के अंदर होता है। तो ये अवेलेबल कहाँ से होते हैं? तो ये होते हैं अपनी जड़ों के माध्यम से। अभी हमने तो देख लिया कि भाई जड़ों का विकास कैसे करें, ठीक है। अभी जड़ों का विकास कर भी लिया तो गर्मियों में क्या होता है, जहां जहां पे जड़ों का विकास हो गया है वहां पे अगर इन न्यूट्रिएंट की उपलब्धता अगर वह उस जमीन में ना हो तो वह ऊपर जड़ों का विकास होने के बावजूद भी आपको हरा भरापन नहीं दिखाई देता है। तो वो हरा भरापन लाने का तरीका क्या है? तो सिंपल वाली चीज है, हमें उन न्यूट्रिएंट का सप्लाई करना होगा। और हाँ, इसी के साथ साथ एक और न्यूट्रिएंट है जो कि इनमें बहुत ज्यादा मेजर है। आपको पता है पत्तियां हरी क्यों दिखती है? उसके क्लोरोफिल के कारण। अभी ये क्लोरोफिल बनता कैसे है? तो ये क्लोरोफिल बनता है आपके नाइट्रोजन और मैग्नीशियम के संयोग से। मतलब क्लोरोफिल बनने के लिए जितना ज्यादा क्लोरोफिल चाहिए उतना ही अच्छी तरीके से आपका नाइट्रोजन और मैग्नीशियम का रेशियो मेंटेन होना चाहिए। तो ये दोनों मेंटेन हो गए तो आपकी पत्तियों में हरा भरापन आपको दिख जाएगा। तो वो अपने शेड्यूल के अंदर मेंटेन कैसे करना है ये भी देख लेंगे। तो ऊपर से हम कुछ भी रास्ते नहीं अपनाएंगे स्प्रेइंग से, क्योंकि स्प्रेइंग से अगर हरापन अगर हम लाने जाएंगे तो सात से आठ दिनों के ऊपर वो हरा भरापन टिक नहीं पाएगा और फिर से हमारा नुकसान, फिर से दिमाग के ऊपर जोर कि यार फिर से पत्तियां पीली पड़ गई। तो हम एक टेम्परेरी सॉल्यूशन ना देते हुए एक हमेशा के लिए अच्छी तरीके से जो हमारा जब तक फसल है वो हरा भरा दिखे, ये वाला सॉल्यूशन देने वाले। तो कैसे देंगे? तो हम जमीन के माध्यम से, आपके पास ड्रिप तो जरूर होगा, अगर ड्रिप नहीं होगा, अगर ड्रिप नहीं होगा तो आप सूखी मिट्टी में जो भी हम कॉम्बिनेशन बना रहे हैं उनको मिलाकर अपने खेत में ब्रॉडकास्ट कर सकते हो, फेंक कर दे सकते हो और उसके ऊपर आपका पानी जाएगा तो भी वो लागू हो जाएगा। या फिर खुला पानी देते होंगे तो भाई खुले पानी में नल लगाकर भी आप इन कॉम्बिनेशन को अपनी फसल में बहुत अच्छी तरीके से दे सकते हैं। तो कौन सा वाला पहला कॉम्बिनेशन है? तो भाई सबसे पहला वाला कॉम्बिनेशन देने से पहले एक बात ध्यान में रखना, आपने फसल में बारह इकसठ डाला है, कैल्शियम नाइट्रेट डाला है, उसके बाद पांच दिन का गैप देना है, उसके बाद पांच दिन का गैप देना है। अगर आपने आ, कल परसों ही बारह इकसठ दिया है और इस एप्लीकेशन को आज ही तुरंत अप्लाई कर दोगे तो भाई वहां पे पत्थर बन जाएगा और फिर से आप बड़ी मुसीबत में फंस जाओगे। जितना पीलापन अभी दिख रहा है उससे दो गुना पीलापन आ जाएगा। इसलिए वीडियो को ध्यान से जरूर देखना, वरना नुकसान होता है आधी आधी जानकारी के साथ। तो भाई ये तो आपको समझ गया आ गया कि भाई पांच दिन का गैप रखना है, तो पांच दिन के गैप से देना क्या है, <laughs> सिंपल वाली चीज है। तो पर एकड़ के हिसाब से ये सब चीज हम आपको बताने वाले हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले वाले हम क्या देंगे, हम देंगे हमारी फसल के अंदर फेरस सल्फेट, ठीक है। अभी इसके दो प्रकार के क्रिस्टल आते हैं, एक बड़ा वाला, एक मोटा मोटा दाने की तरह उसका क्रिस्टल आता है, और एक मैग्नीशियम सल्फेट की तरह एक बारीक बारीक आकार के दाने आते हैं। दो प्रकार के आते हैं। तो जो बारीक बारीक आकार के मैग्नीशियम सल्फेट के जैसा नॉर्मल क्रिस्टल वाला जो फॉर्मुलेशन है फेरस सल्फेट का, वो आप ले सकते हैं। थोड़ा पानी में घुल, सल्फेट फॉर्मुलेशन कोई भी लोगे, पानी में थोड़ा घुलता कम है, थोड़ा सा उसका रॉ मटेरियल नीचे की तरफ बैठ जाता है, पीपीटी आ जाता है, तो उसको आपको डबल कपड़े से फिल्टर करके आपको आगे की तरफ इस्तेमाल करना है। तो फेरस सल्फेट लेंगे, फेरस सल्फेट के साथ साथ मैंने बोला आपको कि नाइट्रोजन भी हमें कवर करना है, तो इसी के साथ इसी के लिए अभी यूरिया लेंगे तो कुछ जमीनों में काम कर जाएगा, जहाँ पे जमीन का पीएच ठीक ठाक से वहां पे यूरिया तो काम कर जाएगा, लेकिन जहाँ पे कैलकरस सॉइल है या फिर हाई पीएच सॉइल वाली जमीन है, भारी जमीन है, वहां पे यूरिया बिल्कुल भी काम नहीं करता है। तो इसीलिए हम सभी को ध्यान में रखते हुए इस कॉम्बिनेशन के अंदर हम लेने वाले अमोनियम सल्फेट को। तो अमोनियम सल्फेट का हम इस्तेमाल यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। अमोनियम सल्फेट ले लिया, ठीक है। इसी के साथ साथ हम दूध भी लेंगे, ये बन जाता है हमारा कॉम्बिनेशन। अगर आप चाहो तो गुड़ का भी इस्तेमाल आप कर सकते हो, जी हाँ, गुड़ का भी इस्तेमाल आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये कितना लेना है, जो पहला एप्लीकेशन है वो कितना लेना है, तो फेरस सल्फेट आपको एक एकड़ के लिए लेना है पांच किलो, अमोनियम सल्फेट आपको एक एकड़ के लिए लेना है सात किलो, दूध लेना है आपको एक से दो लीटर या फिर टेम्परेचर ज़्यादा हो तो तीन लीटर भी आप ले सकते हो। मैं यहाँ पे एक लीटर कर देता हूँ। गुड़ आप ले सकते हो एक किलो, लीचिंग भी रुक जाएगा और थोड़ा जड़ों के विकास के लिए भी शानदार रहेगा। तो इस तरीके से ये हमारा पहला एप्लीकेशन जाएगा। अभी दो एप्लीकेशन बाकी है, ठीक है। तो अभी दो एप्लीकेशन कौन से देने हैं, तो सिंपल वाली चीज है, आपको इस फेरस सल्फेट को निकाल कर यही वाला कॉम्बिनेशन रहेगा और इस फेरस सल्फेट को निकाल कर आपको देना है जिंक सल्फेट, अमोनियम सल्फेट, दूध और गुड़ का इस्तेमाल करना, ठीक है। इससे क्या होगा, आपके फसल के अंदर जो हार्मोनल एक्टिविटी है, जो प्लांट हार्मोन नेचुरली तैयार होते हैं फसल के अंदर, वो एक्टिव हो जाते हैं, फसल की ग्रोथ भी अच्छी होती है और हरा भरापन भी और भी ज्यादा बढ़ जाता है। आपको जो चिंता सताती रहती है कि भाई हरा भरापन नहीं आएगा तो नया शेंडा नहीं आएगा, शूट नहीं आएगा, शूट नहीं आएगा तो भाई फूल नहीं आएगा, फूल नहीं आएगा तो उत्पादन नहीं आएगा, तो वो प्रॉब्लम आपके जिंक के सहारे खत्म हो जाती है। तो इसीलिए हम एक एकड़ के लिए जिंक सल्फेट भी लेंगे पांच किलो, अमोनियम सल्फेट भी लेंगे सात किलो, दूध लेंगे एक लीटर, गुड़ लेंगे एक किलो। और ये इसका भी वही सिंपल वाला मेथड है, ये भी अपना घुलनशील रहता है, लेकिन थोड़ा सा नॉर्मल रॉ मटेरियल नीचे की तरफ बैठ जाता है, पीपीटी आ जाता है। पीपीटी यानी कि प्रेसिपिटेशन यानी कि नीचे की तरफ बैठना कहा जाता है। तो ये पीपीटी आने की वजह से आपको ये डबल कपड़े से फिल्टर करना ही पड़ेगा। तो अभी ये दूसरा वाला एप्लीकेशन कब देना है आपको, ये दूसरा वाला एप्लीकेशन देना है पांच दिन के गैप से। मतलब आपका फेरस सल्फेट गया तो फेरस सल्फेट के बाद पांच दिन के गैप से जाएगा आपका जिंक सल्फेट, ठीक है, ये भी ध्यान में आ गया। अभी इसके बाद और पांच दिन बाद आपको क्या करना है, इसके और पांच दिन बाद आपको क्या करना है, तो इसके और पांच दिन के बाद आपको देना है मैग्नीशियम सल्फेट। ये मैं यानी कि मैग्नीशियम है, तो मैग्नीशियम सल्फेट देंगे। मैग्नीशियम सल्फेट भी एक एकड़ के लिए पांच किलो से लेकर आप सात किलो तक इस्तेमाल कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अमोनियम सल्फेट सात किलो, दूध एक लीटर और गुड़ एक किलो। ये तीन एप्लीकेशन लगभग हमारे पंद्रह दिनों में जाएंगे और पंद्रह दिनों में आप अपनी फसल के अंदर बहुत ही अच्छा बदलाव देखोगे। आपको बदलाव क्या-क्या दिखेगा, एक तो आपको पत्तियों में हरा भरापन आपको दिखाई देगा, दूसरे वाला चीज आपको आपकी फसल में नया शूट आते हुए दिखाई देगा, तीसरा बदलाव आपको ये मिलेगा कि भाई तीसरा बदलाव आपको ये दिखेगा कि नए फूल भी आपको आ रहे आ, मतलब मिल जाएंगे, फूल से तो फल बन ही जाएंगे, मतलब आपका प्रोडक्शन बहुत अच्छी तरीके से स्टार्ट हो जाएगा। एनपीके अभी मार्केट में जो मिल रहे हैं, आप देख रहे हो कई बार न्यूज आ रही है, हर एक एरिया में न्यूज आ रही है, लेकिन यहाँ की न्यूज वहां तक नहीं पहुंचाई जाती है क्योंकि गड़बड़ हो सकती है। तो यही वाली चीज़ है, क्या वाली चीज़ है कि भाई बारह इकसठ ले लो या फिर आप तेरह चालीस तेरह ले लो, एनपीके के जितने भी ग्रेड आ रहे हैं अभी फिलहाल में, उनके ऊपर जो मात्रा लिखी गई है उसके अंदर बहुत कम मात्रा में अगर लैब टेस्ट किया जाए तो बहुत कम मात्रा में ये नाइट्रोजन फास्फोरस अवेलेबल करके दे रहे हैं और कीमत भी बहुत बड़ी ले रहे हैं। तो ऐसे सिचुएशन में इनके भरोसे पे रहने से अच्छा है, इनके ऊपर पैसा उड़ाने से अच्छा है कि अपना सल्फेट फॉर्मुलेशन जिंदाबाद। क्यों? क्योंकि इससे आपका जमीन का पीएच भी कम होता है। ये एक फायदा हो गया भाई। देखो आपके जमीन का पीएच जितना कम होता जाएगा उतने ही आपके प्रॉब्लम सॉल्व होते जाएंगे। हमने एक ऑर्गेनिक कार्बन कैसे बढ़ाए उस वाले वीडियो में देखा था। आपका सबसे प्रमुख कारण जो है पीएच अपना ऑर्गेनिक कार्बन ना बढ़ने का, तो वो है हाई पीएच वैल्यू, मतलब ज्यादा बढ़ा हुआ पीएच, तो वो बच जाएगा। अभी कुछ लोग कहते हैं कि भाई सर जी फेरस सल्फेट नहीं चलता है जमीन में। यार चिलेटेड फेरस आए हुए सिर्फ 10-12 साल हुए, आ, मेरे हिसाब से तेरह चौदह साल हुए होंगे, इससे ज्यादा साल नहीं हुए। चिलेटेड फेरस के पहले ferrous sulphate, magnesium sulphate, zinc sulphate, sulphate formulation का ही इस्तेमाल किया जाता था। तब के दिनों में कोई टॉनिक वगैरह ज़्यादा प्रचलित नहीं थे, कुछ विपुल या फिर ऐसे कुछ दो चार बूम फ्लावर ऐसी दवाइयों को छोड़कर एक भी टॉनिक मार्केट में अवेलेबल नहीं था। एक एग्रोस्ट्रॉन्ग करके भी आता था। तो ये दो तीन टॉनिक के अलावा कुछ टॉनिक नहीं था। Ferrous sulphate, zinc sulphate, magnesium sulphate के अलावा कुछ भी नहीं था। तब उत्पादन बहुत अच्छी तरीके से मिल रहा था और बड़ी आसानी से मिल रहा था। अब क्या हो रहा है, मार्केटिंग वाले इतने गड़बड़ कर रहे हैं कि भाई मैग्नीशियम सल्फेट किस जमाने में हो, ये इसका उपयोग नहीं होता है, ये जमीन में जाकर खराब कर देता है। फेरस सल्फेट से फेरिक एसिड बनता है, ये खराब कर देता है। तो क्या इस्तेमाल करें आपका वो एक किलो का पैकेट जो कि हरा भरापन दो दिन के लिए लाता है और तीसरे दिन फिर से पीला पड़ जाता है। तो भाई ये गलत चीज़ है, गलत चीज़ों को गलत कहने की क्षमता जिसके अंदर है वही आगे बढ़ सकता है, वरना बाकी आप समझदार हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।